नमस्कार, आप देख रहे हैं Expose India. मैं हूं आपके साथ आयुषी श्रीवास्तव। योगी सरकार ने यूपी का ऐतिहासिक बजट विधानसभा में पेश किया। पांच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ बहत्तर लाख का ये बजट यूपी के इतिहास का सबसे बड़ा बजट माना जा रहा है, लेकिन विपक्ष को ये भारी भरकम बजट हजम नहीं हो पा रहा है। Congress ने इस बजट पर निशाना साधते हुए किसान और युवा विरोधी बजट करार दिया है। वहीं हमारे लखनऊ से संवाददाता अथर्व रस्तोगी ने अजय कुमार लल्लू से बजट को लेकर बातचीत की।
Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल अपने चौथा बजट पेश किया और इसे ऐतिहासिक बताया। ये बजट पांच लाख करोड़ से ऊपर का है, लेकिन विपक्ष इस बजट से संतुष्ट नहीं दिख रहा है। विपक्ष के हिसाब से ये धोखा बजट है, ऐसा सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव का भी कहना था। अब हम Congress पार्टी के अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू से जानेंगे कि आखिर Congress पार्टी योगी सरकार के इस बजट पर क्या सोचती है। सर, कल जो बजट पेश किया गया, सरकार ने कहा कि ये ऐतिहासिक बजट है और इससे पहले इतना बड़ा बजट Uttar Pradesh के लिए नहीं आया, लेकिन लगातार Congress पार्टी की तरफ से प्रतिक्रिया दी जा रही है कि ये बजट एक धोखा बजट है। क्या कहना है?
कल जो बजट भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सदन में पेश किया, किसान, नौजवान, गरीब, शोषित, वंचित, व्यापारी, उद्यमी अपने आप को छलाव ठगा समझ रहा है, हताश और निराश है। जहां इस सरकार ने किसानों के आय दुगुने करने की बात की थी, आज किसान दर दर की ठोकर खाने पर मजबूर है। आप इस बजट में देखें, क्या गन्ना बकाया मूल्य भुगतान के लिए कोई प्रावधान किया गया है? क्या गन्ने का एक रुपया दाम बढ़ाने का काम इस सरकार ने किया है? क्या धान का दाम पच्चीस सौ रुपया कुंटल किया है? क्या गेहूं का समर्थन मूल्य बत्तीस सौ रुपया कुंटल किया है? आवारा पशु से निजात दिलाने के लिए कोई व्यवस्था करने का काम इस सरकार ने किया है? क्या जो रात रात भर किसान अपने खेतों का पहरा कर रहा है, उसके लिए कोई भत्ता देने की व्यवस्था इस सरकार ने की है? क्या गौशाला निर्माण के लिए इस सरकार ने कोई योजना बनाने का काम किया है? निश्चित रूप से किसान अपने आप को छलाव ठगा समझ रहा है। नौजवानों के रोजगार के संदर्भ में अगर आप इसमें देखें, रोजगार का कोई प्रायोजन करने का काम इस बजट में नहीं किया गया है। नौ
सर, सरकार कह रही है कि इन्वेस्टमेंट हम ला रहे हैं, जो बजट है इससे इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा मिलेगा और उन्होंने एक सैमसंग का उदाहरण दिया कि सैमसंग ने इस प्रदेश में ही पचास हजार नौकरियां दी। बीजेपी के नेता कई बार डिबेट्स में लगातार सैमसंग का उदाहरण दे रहे थे और भी कई कंपनियों के नाम गिना रहे थे कि इन्वेस्टमेंट आया है, लेकिन आप लोगों का कहना है कि जमीनी हकीकत पे इन्वेस्टमेंट नहीं दिख रहा है। किस तरीके से देखते हैं इसको?
इन्वेस्टर समिट किया इन्होंने। जरा पूछिए इस इवेंट वाली सरकार से, होर्डिंग पोस्टर और बैनर वाली सरकार से, दिन भर टीवी पर बोलने वाली सरकार से, कि कितना पैसा किस उद्यमी ने Uttar Pradesh में इन्वेस्ट किया, कौन सी योजनाएँ चालू हैं, कितने नौजवानों को 2017 के बाद आज नौकरी मिली। पूछिए इनसे, इनके विभाग के मंत्रियों से कितनी भर्तियों का प्रायोजन किया और जो भर्तियाँ निकली वो कहीं ना कहीं उसमें किसी तरह की ऐसी स्थिति पैदा कर दी गई जो वो कोर्ट के हवाले चली गई और आज तक वो लंबित भर्तियाँ बनी हुई हैं। ऐसी पहली सरकार है जिसमें एसडीएम और सीओ के पर्चे लीक किए गए Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग के और तमाम 50 लाख से 60 लाख में एसडीएम और सीओ बने। हम पूछना चाहते हैं इस सरकार से, आप बताएँ कि नौजवानों के लिए आपने क्या किया। हर तीन घंटे पर दो नौजवान आत्महत्या कर रहा है। लगभग तेईस दशमलव एक प्रतिशत Uttar Pradesh के बेरोजगारी का दर है। क्या सरकार इसके लिए कोई प्रायोजन कर रही है? सरकार ने विधानसभा के सवाल के जवाब में इस बात को माना है कि हाँ, बेरोजगारी बढ़ी है। उसके बाद भी अगर ये सरकार कहे कि हम रोजगार परत व्यवस्था लाने की बात करते हैं तो ये नौजवानों के साथ धोखा
स्मार्ट सिटी के लिए भी काफ़ी बजट में प्रावधान रखा गया है, लेकिन स्मार्ट सिटी की जो एक रूपरेखा होती है, आ, क्या लगता है कि स्मार्ट सिटी को ये सरकार उतार पाई है? अगर नहीं उतार, आपके नज़रिए से नहीं उतार पाई है तो क्यों नहीं उतार पाई है?
है। मुझे लगता है कि जरा इनसे ये जरूर पूछिए कि जो स्मार्ट सिटी की घोषणा इनके माननीय प्रधानमंत्री जी ने की, कहीं आपने देखा लखनऊ आपको स्मार्ट सिटी दिखता है?
नहीं, कहते तो हैं कि लखनऊ मेट्रो चल गई, लखनऊ स्मार्ट सिटी हो गया, साफ सफाई रहती है, सरकार का ऐसा कहना है।
इलाहाबाद इन्होंने मेट्रो चलवाया, इनके सरकार की परियोजना है। बनारस में बनारस में मेट्रो चल गई, हो गया स्मार्ट सिटी। इलाहाबाद हो गया स्मार्ट सिटी, मेरठ हो गया स्मार्ट सिटी। ये सरकार केवल छलावा और धोखा कर रही है।
एक और सवाल, गंगा को जहां प्रधानमंत्री कहते थे गंगा माँ मेरी माँ है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट रखा गया था, इतना पैसा बहाया गया, इस बजट में भी प्रावधान है गंगा सफाई, नदियों की सफाई के लिए। यहाँ तक कि जल मंत्री गए थे, गंगा का पानी पी के बताया कि गंगा साफ हो चुकी है। क्या लगता है कि अभी भी गंगा पूरी तरीके से साफ है?
कानपुर के लोगों से पूछिए जो रोज व्हाट्सएप अभियान चला रहे हैं, गंगा का फोटो खींच खींच कर, नाले का फोटो, गंदगी का फोटो खींच खींच कर वह सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। ये सरकार धोखे की सरकार है। किसान, नौजवान, मध्यम वर्गीय, गरीब, दलित, पिछड़े, ये पहली सरकार है।
इस इस बजट के लिए एक शब्द।
ये पहली सरकार है। मैं थोड़ा एक और बात आपको बता दूं, जिसने दलित और पिछड़ों के आरक्षण को समाप्त कर दिया। ये पहली सरकार है, उनकी छात्रवृत्ति के बजट में प्रावधान कम किए, शिक्षा के बजट में भारी कमी करने का काम इस सरकार ने किया है। और पिछले समयों के किए गए कार्य को कितनी बार एक किताब में आप लिखेंगे?
एक, एक मुद्दा उठ रहा था, शिक्षा से याद आया, एकल विद्यालय, कई इस पे भी कई विपक्षी नेताओं ने सवाल उठाए कि ये संघ की शाखा उसको आ, करा जा रहा है और जो प्रशासनिक विद्यालय हैं, जो शासनिक विद्यालय होते हैं, उनको बर्बाद करा जा रहा है। कांग्रेस पार्टी क्या कहती
नवोदय विद्यालय के फीस को बढ़ाना, हॉस्टल के फीस को बढ़ाना और जो गरीब यतीम शोषित वंचित परिवार के बच्चे थे उनको पढ़ाई से वंचित रखने की इस सरकार ने योजना बना ली है। अब अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर इन्होंने आवासीय विद्यालय की घोषणा की। कब तक बनाएंगे ये? बीस चल रहा है, बाईस में चुनाव है। केवल ख्याली पुलाव है, इस सरकार को किसी से कोई लेना देना नहीं।
है? तो ये थे मेरे साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू। साफ तौर पर इन्होंने योगी सरकार के बजट को नकारा है और इस बजट को इन्होंने युवा विरोधी और किसान विरोधी करार दिया है। बहुत सारे सवाल थे इनके, इन्होंने किसानों की, जो किसान आज रात रात भर जाकर अपनी फसल की सुरक्षा कर रहे हैं, उनके भत्ते के लिए बात कही। कई सारी बातें जो उन्होंने कही जो बजट में मेंशन नहीं है। अब देखते हैं कि आखिर इस बजट से जो चीजें निकलती हैं उनका जमीनी स्तर पर क्या प्रभाव पड़ता है।
तो विपक्ष को ये बजट रास नहीं आ रहा, लेकिन जनता जनार्दन की इस बजट पर क्या है राय, देखिए यह रिपोर्ट।
बहुत ही अच्छा बजट है, युवाओं का बजट है, किसानों का बजट है। आज तक सबसे जितना बजट हुआ सबसे अच्छा बजट है हमारे मुख्यमंत्री का। बस यही कहना चाहूँगा। महिलाओं का है, सबके लिए है, सबका साथ सबके विकास, सबका सबसे अच्छा बजट है। युवाओं के लिए, किसानों के लिए, नौजवानों के लिए, बहुत ही शिक्षा के लिए सबसे अच्छा बजट है हमारे योगी का।
जो योगी जी की सरकार, वर्तमान सरकार Uttar Pradesh की बजट पेश की है, ये किसानों के न हित में है, न नौजवानों के हित में है, किसी के हित में ही नहीं बजट है। आप देखिए, हम बेरोजगार नौजवानों के ऊपर इन्होंने क्या उनसे स्कीम दिया है, कोई बजट नहीं रखा गया है, ना ही किसानों के ऊपर। इन्होंने एक रुपया जो है गेहूं और धान का दाम बढ़ाया है और अपने मैनिफेस्टो में घोषणा पत्र में कहते हैं किसानों को दोगुना कर देंगे। इससे किसान को क्या मिलने वाला है? गांव में उनकी सारी फसलें बर्बाद कर रहे हैं सांड और इनके लोग, तो कैसे होगा? तो ये सरकार जो बजट रखी है बिल्कुल किसान विरोधी, नौजवान विरोधी, सबके विरोध में बजट रखा गया है। इस बजट से हम लोग संतुष्ट नहीं है।
बजट देखा है, पढ़ा भी है, सुना भी है। ये बजट इस इस प्रदेश को खोखला करने वाला बजट है। इस बजट के अंदर किसान, मजदूर, दस्तकार, बुनकर, नौजवान, महिलाओं के लिए कुछ नहीं है, केवल सिर्फ नारा है, ढकोसला है, अमल में कोई चीज नहीं होने वाली है। ये जब भी पिछला बजट भी आज तक पूरा नहीं हुआ और इस बजट में भी जो जो चीजें की हैं, इसका लगता नहीं है कि ये इस प्रदेश को उबार पाएगी। ये सरकार इस प्रदेश को डुबाने का काम ये सरकार करेगी। इनका केवल काम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करना है, नौजवान को रोजगार देना नहीं है।
बजट तो हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं बहुत बढ़िया बजट पास किए हैं।
किसानों के लिए भी है, शिक्षा के लिए भी है, सब समाज के लिए उन्होंने बजट बहुत बढ़िया दिए हैं। इसका सबका साथ सबका विकास के साथ एक काम किया जाएगा और बजट में कहीं से कोई कोताही नहीं किया गया है, सबके लिए बचत है, बढ़िया बजट दिया है। इससे हमारा हम लोगों को फायदा है, नुकसान नहीं है और बहुत बढ़िया बजट दिया।
केंद्रीय बजट से सारे बजट सम्मिलित हैं। केंद्रीय बजट को जब देखते हैं तो जो किसानों के सवाल हैं, जो कृषि बजट नहीं बढ़ाया इन्होंने। जब कृषि बजट नहीं बढ़ाया तो जो कृषि प्रधान देश हमारा है, जो अन्न उत्पादन नहीं होगा, उनके लिए सब्सिडी नहीं होगी, उनके लिए पानी, बीज, खाद की व्यवस्था नहीं होगी, तो हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा खतरे में पड़ेगी, मिलिट्री भूखों मरेगी हमारी। तो कृषि प्रधान देश जब होगा जब कृषि पर बजट बढ़ाएं, तो कृषि पर बजट नहीं बढ़ा है। दूसरा, उन्होंने अभी जो Uttar Pradesh का बजट जब पारित किया है उसमें सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की बात कही उन्होंने, लेकिन हम कहते हैं कि जो जब तक समाजवादी दृष्टिकोण नहीं लाएंगे कि कृषि आधारित आप जो है आर्थिक नीति नहीं बनाएंगे या रोजगार परक शिक्षा की बात नहीं करेंगे, तब तक रोजगार का एक छलावा है और नौजवानों के लिए कुछ नहीं है, छात्रों के लिए कुछ नहीं है, मजदूरों के लिए कुछ नहीं है, और ये एक तरीके से ये जो निराशाजनक बजट है हमारा।
देखिए, बजट हर साल पेश होता है, कोई नई बात नहीं है।
व्यापारियों के लिए क्या देखते हैं?
व्यापारियों के लिए <clears throat> हर साल गवर्नमेंट घोषणा करती है, लेकिन जिस तरह बजट होना चाहिए, देखिए व्यापारी से लेकर किसान, मजदूर, बेरोजगार युवक हैं, जिसके सहयोग से सरकार बनती और बिगड़ती है, उनके लिए सरकार को बजट लाना चाहिए। और जिस तरह विकास की बात होनी चाहिए उस तरह का बजट नहीं दिखाई दे रहा है। हम ये कह कि सरकार तो केवल अपना कार्यक्रम पूरा करती है, वास्तव में जब तक इस देश का किसान खुशहाल नहीं होगा, उनके लिए भरपूर बजट नहीं होगी, शिक्षा, बेरोजगारी और महंगाई पर बजट नहीं आएगा, इसको दूर करने के लिए, महिलाओं के सुरक्षा के लिए, विकास के लिए, बाल बच्चों के विकास के लिए, ये आर्थिक विकास के लिए, बेरोजगार जो युवक हमारे देश में बढ़ रहे हैं उनकी बेरोजगारी दूर करने के लिए जब तक बजट नहीं लाया जाएगा तो ये सब बजट बेमानी है, इसका कोई माने मतलब नहीं है।
हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो बजट पेश किया है वह बहुत ही काबिल तारीफ है और किसानों के हित में, नौजवानों के हित में और तमाम, चाहे वो दवा का मामला हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में बेहतर उन्होंने ध्यान में रखते हुए, समस्याओं को ध्यान में रखते हुए अच्छा बजट पेश किया है।
वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में Uttar Pradesh के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने विधानसभा में बजट पेश किया। इसे ऐतिहासिक बजट बताया गया। पांच लाख करोड़ से ज्यादा का ये बजट धनराशि के हिसाब से ऐतिहासिक है, लेकिन विपक्ष इस बजट को लेकर लगातार धोखा बजट करार दे रहा है।
योगी सरकार के चौथे बजट को लेकर विपक्ष हमलावर है, चाहे वो कांग्रेस हो या समाजवादी पार्टी। वहीं सरकार इस बजट को महत्वाकांक्षी बजट बता रही है, ऐतिहासिक बजट बता रही है। वहीं पब्लिक का इस बजट पर मिला जुला रुझान है। कुछ लोग इस बजट से सहमत हैं तो कुछ इसमें खामियां निकाल रहे हैं। कुछ का कहना है कि ये बजट महिलाओं और युवाओं के लिए लाभकारी है तो कुछ इसे किसान विरोधी बजट बता रहे हैं। लेकिन अब देखना होगा कि आने वाले समय में जब ये बजट ज़मीन पर उतरेगा तब आम जनता को इस बजट का कितना फायदा होता है और कितना नुकसान। राजधानी लखनऊ से कैमरा पर्सन ज्ञान के साथ मैं अथर्व रस्तोगी, Expose India के लिए।
Hi guys, it's Neetu Chandra. You're watching me on Expose India. Keep watching.